ओके, तो फिलिपियों की पत्री में से हमने अध्ययन शुरू किया है और ये आज तीसरा हफ्ता है और आगे से इसको पास्टर सोनू चालू रखेंगे। शायद एक हफ्ते में फिनिश कर दें, शायद दो हफ्ते में फिनिश कर दें, लेकिन आगे पास्टर सोनू इसे कंटिन्यू करेंगे। तो फिलिपियों उसका तीसरा अध्याय आज हम वहाँ पे पहुँच गए हैं। और ये जो फिलिपियों की जो पत्री है, इसका जो मुख्य थीम है, यदि आप ध्यान से पढ़ेंगे तो इसका जो थीम है, जो विषय है जिस पर पौलुस लिखता है, वो है आनंद। क्या है इसका थीम, क्या है विषय, क्या है? आनंद। आनंदित रहो, आनंदित, खुश रहो, आनंदित रहो, इस बात को वो सिखाता है। और ये बड़ी ध्यान में रख के और सोचने वाली बात है कि पौलुस जब इस पत्री को लिख रहा है और हमें आनंदित रहने के लिए कह रहा है, हम दुखों में हैं, परेशानियों में हैं, अटैक में हैं, विरोध में हैं, लेकिन और खुद भी अगर हम ध्यान से नोट करें, और मैंने आपको बताया था कि पौलुस इस पत्री को कहां से लिख रहा है, जो जेल में है वो स्वयं आनंदित है और वो कलीसिया को बोलता है आनंदित रहो। मैं रिपीट नहीं करूंगा, पर मैं आपको बता चुका हूं पिछले दो हफ्ते किन किन कारणों से पौलुस जेल में भी आनंदित है। जेल के अंदर, उसकी अफ्लिक्शन में, उसके दुख में, अन्याय भी हो रहा है उसके साथ, तो उसने कोई जुर्म नहीं किया, लेकिन वो आनंद के साथ पत्री लिखता है, आनंद के साथ, आनंद उसकी भावना है और वो हमें भी आनंद के बारे में सिखाता है। तो पहले अध्याय में हमने सीखा लोकल कलीसिया, सुंदर कलीसिया का, सॉरी लोकल कलीसिया का सुंदर जीवन। हमारे हमारी सत्संग बहुत सुंदर है। क्या हमारे सत्संग में प्रॉब्लम्स हैं? बेशक हैं, बट क्या हमारा चर्च सुंदर है? सुंदर है। हालेलुया। और उसके बारे में बहुत कुछ था जो पहले अध्याय से हमने निचोड़ के देखा था। दूसरे अध्याय में पिछले हफ्ते का जो जो मुख्य संदेश था, कौन बोलेगा क्या था मुख्य संदेश, क्या था पिछले हफ्ते का? नहीं, वो तो सीरीज का नाम है, बट पिछले हफ्ते का दूसरे अध्याय से मेन बात हमने क्या सीखी थी? दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार करना, ट्रीट अदर्स वेल, दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, ये हमने देखा था। आज हम तीसरे अध्याय को पूरा करेंगे <clears throat> और तीसरे अध्याय का जो नाम हमने दिया है वो ये है, सिर्फ मसीह में, सिर्फ मसीह के लिए। सिर्फ मसीह में और सिर्फ मसीह के लिए। आइए हम इसमें आगे बढ़ते हैं और हम आनंद की बात कर रहे थे, तो तीसरा अध्याय पहला पद, सब लोग रेडी हैं? अगर आप रेडी हैं तो हालेलुया बोल दीजिए। ओके, तीसरा पद पहला अध्याय, सुनिए।
अतएव हे मेरे भाइयों, प्रभु में आनंदित रहो।
वो फिर देखो क्या आदेश दे रहा है, प्रभु में आनंदित रहो। वो आनंदित रहने के लिए सिखा रहा है हमें। चाहे हमारे जीवन के हालात कुछ भी हों, लेकिन शिक्षा हमें कौन सी दी जा रही है कि आनंदित रहो। सामने देखिए, द कमांड, जो हमें आदेश दिया गया है, जो हमें, जो परमेश्वर हमसे कहता है, जो कमांड है, वो क्या है? दुखों के समय प्रभु में आनंदित रहना हमारा आदेश है। द कमांड, ये बाइबल का सुझाव नहीं है, ये बाइबल हमें नहीं बोल रही है कोशिश करो, ये बाइबल हमें कमांड दे रही है, आदेश दे रही है, तुम अपने धरती के दुखों में क्या करो? आनंदित रहो। सात साल से तुम्हारी कोई प्रार्थना परमेश्वर ने अब तक सुनी नहीं, उत्तर नहीं दिया, तो भी तुम क्या करो? आनंदित रहो। तुम्हारे साथ अन्याय हो रहा है, क्या करो? आनंदित रहो। लोग तुम्हारे पीठ के पीछे तुम्हारे बारे में उल्टा बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, जो तुम, जो बात सच नहीं है तुम्हारे बारे में झूठ फैलता जा रहा है, तो भी तुम क्या करो? आनंदित रहो। तुम्हारी बीमारी से तुम पीड़ित हो, तुम्हारी बीमारी खिंचती जा रही है, ठीक नहीं हो रही है, प्रार्थना भी कर रहे हैं, तो भी तुम क्या करो? आनंदित रहो। तुम यीशु मसीह के नाम के कारण सताए जा रहे हो, तुमसे लोग नफरत कर रहे हैं क्योंकि तुमने यीशु मसीह का नाम ले लिया है, तो भी तुम क्या करो? आनंदित रहो। तुम्हारे साथ जो भी हो रहा है, ये तो हमें आदेश दिया गया है, हालातों के बावजूद, what ever it may be, जो कुछ तुम्हारी जिंदगी में चल रहा है, पर आदेश क्या है? आनंदित रहो। यहां पर वो, यहां पर वो डायरेक्टली हमको इस बात को बता रहा है। फर्दर, आगे मेरे भाइयों और बहनों, परमेश्वर में आनंदित रहो। पर सवाल ये उठता है कि पास्टर कैसे आनंदित रहें, इतनी ज्यादा समस्या चल रही है, घर में झगड़े चल रहे हैं, मेरे साथ गलत हो रहा है, अन्याय हो रहा है, मैं इंतजार कर रही हूं मेरे इस चीज के लिए, वो चीज पूरी नहीं हो रही है, कैसे आनंदित रहूं? बीमारियों से जूझ रहे हैं, मेरा दो लाख रुपए लेके कोई भाग गया, कैसे आनंदित रहें? यीशु मसीह का नाम तो ले लिया, लेकिन सच में हमने ऐसा लगता है परिवार वालों को खो दिया। हमारा परिवार हमसे खुश नहीं है, परिवार हमें बोलता है तुमने तो, तुमने तो अपना धर्म बदल लिया। लोग हमें बोलते हैं तुम लोगों ने पैसों की खातिर अपना ईमान बेच दिया, तुमने अपने पुरखों के वो सब छोड़ दिए। लोग इस प्रकार हमको बोलते हैं। कैसे आनंदित रहें? आदेश तो दे दिया परमेश्वर ने, पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस आदेश की पूर्ति के लिए जो साहस चाहिए वो कहां से आता है? द कमांड, क्या है कमांड बताइए?
दुखों के समय में प्रभु में आनंदित रहना हमारा आदेश है। पर हम कैसे इस कमांड को पूरा करेंगे, कैसे हम आनंदित रहेंगे? मेरे प्रियो, द करेज, जो, जो साहस है, इस आदेश को पूरा करने का साहस हम तभी आएगा जब मसीह हमारा, अब आप आगे पढ़ेंगे, जब मसीह हमारा सब कुछ है, हमारी प्राथमिकता है, हमारा पहला प्यार है और हमारी सबसे बड़ी इच्छा है। आप बोलोगे ये वाली बात तो जॉय भैया हमेशा ही बोलते हैं, ग्यारह सालों की शिक्षा का निचोड़ ही ये रहा, यीशु मसीह, यीशु मसीह, यीशु मसीह। आज भी वही संदेश, क्योंकि ये कुंजी है मेरे प्रियो, जिनके कान हैं वो सुन ले। आदेश दिया गया है आपको और मुझको कि हम अपने जीवन में हर परिस्थिति में, हर हालात में हम आनंदित रहें, प्रभु में आनंदित रहें। क्या लिखा है, किसमें हमें आनंदित रहना है? प्रभु में आनंदित रहना है। इसका मतलब आनंदित रहने का जो आदेश है उसे पूरा करने का साहस कहां से आता है? प्रभु से ही आता है। प्रभु से कैसे? जब मसीह हमारा सब कुछ बन जाएगा। When Jesus becomes our everything. आज के सब गीतों में मसीह था। मैं निहाल को बोला सब गीतों में मसीह होना चाहिए, यीशु मसीह होना चाहिए सब गीतों के अंदर। जब मसीह हमारा सब कुछ है, जब मसीह हमारी प्रायोरिटी है, हमारी प्राथमिकता है, हमारे लिए मसीह जरूरी है, शॉपिंग बाद में आएगी। हमारे लिए मसीह जरूरी है, हमारे परिवार के छोटे मोटे रीति रिवाज बाद में आएँगे। हमारे लिए मसीह की महिमा जरूरी है, हमारे बच्चों की जिद नहीं। हमारे लिए मसीह जरूरी है, हमारे अपने सपनों का साकार होना नहीं। हमारे लिए मसीह जरूरी है, मेरी मर्जी पूरी हो चाहे ना हो, मसीह की मर्जी पूरी होनी चाहिए। जब आप वचन सुनोगे आप जीवन जीना सीख जाओगे, मसीही जीवन जीना सीख जाओगे। इसलिए वचन की इज्जत करना जरूरी है, वचन बोलने वाले की इज्जत करना जरूरी है, वचन को ध्यान से सुनना जरूरी है, वचन को लगातार हर संडे सुनना जरूरी है, वचन को प्रतिदिन पढ़ना जरूरी है, वचन में परमेश्वर की आवाज को सुनना जरूरी है, वचन के लिए तड़प और भूख और प्यास होना जरूरी है। परमेश्वर मैं भूखा हूं, मुझे भूख लग रही है, मेरी आत्मा को भोजन खिला। ये प्रार्थना करके हम जब बाइबल के पन्ने खोलते हैं, परमेश्वर की जीवित आत्मा हालेलुया हमसे बात करती है। आदेश है आनंदित रहो, बट अगर प्रभु तुम्हारा सब कुछ नहीं है तो आनंद नहीं होगा मेरे प्रियो। You will not be a happy joyful person. आनंदित आनंदित व्यक्ति नहीं बन सकते अगर प्रभु को तुम सबसे बढ़ के प्रेम नहीं करते हो।
प्रभु को खोजना, प्रभु को चाहना, प्रभु के लिए तड़प रखना, प्रभु के लिए लालसा रखना, प्रभु के लिए भूख और प्यास महसूस करना, परमेश्वर मेरे भाइयों, ये परमेश्वर के सामने हमारी प्रार्थना होनी चाहिए। परमेश्वर मेरे दिल को बदल, मेरे दिल को मोल्ड कर, मुझे चेंज कर। मैं संसारिक नहीं रहना चाहता हूं, मैं संसारिक नहीं रहना चाहता हूं, मैं बदलना चाहता हूं। कुरिन्थियों की पत्री में पौलुस पत्री को लिखता है और कहता है कि मैं तुमसे बड़ों की तरह कैसे बात करूं, तुम तो अभी भी दूध पीते बच्चे हो। जब तक हम प्रभु में दूध पीते बच्चे रहेंगे, हमें बड़ी-बड़ी बातें ना अट्रैक्ट करेंगी ना समझ में आएंगी। परमेश्वर की भारी भरकम बातें, परमेश्वर के स्वर्ग राज की भारी भरकम बातें हमें कभी भी आकर्षित नहीं करेंगी, क्योंकि हम बहुत पीछे हैं और हमने आगे बढ़ना छोड़ दिया है। इस आदेश, हमारे लिए आदेश कौन सा है? हमारे लिए आदेश कौन सा है? आनंदित रहो। और इस आदेश को पूरा करने का साहस कहां से आएगा? जब मसीह हमारा सब कुछ है, हमारी प्राथमिकता है, हमारा पहला प्यार है और हमारी सबसे बड़ी डिजायर है, सबसे बड़ी वो हमारी इच्छा है। Desire Jesus and love Jesus. यीशु मसीह को, यीशु मसीह के लिए इच्छा को रखो और यीशु मसीह से प्रेम करो। और इस काम को करने के लिए पवित्र आत्मा सदा आपके साथ खड़ा है। पवित्र आत्मा सदा, एक बात और सुन लेना, प्रभु कभी भी धक्का नहीं करेगा किसी के साथ, क्योंकि पवित्र आत्मा बड़ा कोमल है। वो कभी भी फोर्स नहीं करता, वो केवल इनवाइट करता है। समझते हैं इनवाइट शब्द, इनवाइट क्या होता है? बुलाता है, निमंत्रण देता है, पर वो कभी भी धक्का नहीं मारता। दिल के दरवाजे पर खड़ा होकर खटखटाता है। दरवाजा, जब यीशु मसीह मुर्दों में से जीवित हुआ, सब लोग कमरे में थे, यीशु मसीह अपने आप अंदर आ गए, क्योंकि उनको इस बात का सबूत देना था कि वो जीवित हैं। पर हमारे मसीही जीवन के अनुभवों में परमेश्वर कभी हमारे साथ धक्का जबरदस्ती नहीं करता। And that's why he is waiting. वो इंतजार करता है, कौन है जो मेरे लिए दिल रखता है, कौन है जो मेरे लिए, मेरे लिए तड़प रखता है, कौन है जो मेरे करीब आने की इच्छा रखता है, कौन है जो मेरे चेहरे को देखना चाहता है, कौन है जो मेरे स्वभाव में ढलना चाहता है, कौन है जो मेरे हाथों में इस दुनिया में कुछ खूबसूरत करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट, एक यंत्र बनना चाहता है, कौन है जो इस्तेमाल होना चाहता है। He is only waiting for a response. परमेश्वर आपके उत्तर का इंतजार कर रहा है। सवाल तो बहुत पहले था, क्या तुम मेरे पास आओगे, क्या तुम मेरे लिए जियोगे? जवाब आपको देना है मेरे प्रियो।
दुखों के समय आनंदित रहना हमारा आदेश है और इस आदेश की पूर्ति तभी हो पाएगी, इस आदेश को हम तभी पूरा कर पाएँगे, इस आदेश को पूरा करने के लिए साहस सिर्फ तब आएगा जब मसीह हमारा सब कुछ है, हमारी प्राथमिकता है, हमारा पहला प्यार है और हमारी सबसे बड़ी इच्छा है। यहीं पर इसीलिए वो कहता है further my brothers and sisters, आगे मेरे भाइयों और बहनों प्रभु में आनंदित रहो। और फिर कहता, क्या कहता है, इन बातों को तुम्हें बार बार लिखने के लिए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि पौलुस अपनी कलीसिया को क्या कर रहा है, लेटर लिख रहा है। और क्या बोलता है, इन बातों को तुम्हें बार बार लिखने के लिए मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे ही लिखा है, पढ़ो।
वे ही बातें तुमको मैं बारंबार लिखने में मुझे तो कुछ कष्ट
मुझे कोई कष्ट नहीं है, मैं तुम्हें बार बार बोलूँगा, बारंबार तुमको पत्री लिखूँगा, again and again and again and again, बार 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 तुम हर संडे आओगे, तुम्हें अगर तुम सच्ची कलीसिया में जाते हो तो तुम्हें यही शिक्षा मिलेगी, यीशु से प्रेम करो। यही शिक्षा मिलेगी, ये शिक्षा नहीं मिलेगी हाथ उठाओ चिल्लाओ और तुम्हारी बीमारियाँ दूर हो रही हैं, तुम्हारे जेब में पैसे आ रहे हैं, तुम्हारे अकाउंट में पैसे आ रहे हैं, तुम खुश रहोगे, तुम्हारे तुमसे बीमारियाँ सदा दूर रहेंगी। ना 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 ना, ये सच्ची शिक्षा नहीं है और ना ऐसी शिक्षा के पीछे कभी जाना। सच्ची शिक्षा ये है, धरती के दुखों के अंदर भी स्वर्गिक आनंद का मजा ले लो। हालेलुया। बार बार हमें शिक्षाओं को सुनना है और इसीलिए हमारा जो अगला शिक्षा का पॉइंट है वो यही है, जो मूलभूत बातें हम पहले से जानते हैं, जो बेसिक बातें हम पहले से जानते हैं, उन्हें बार-बार अपने आप को हमें क्या करना है, याद दिलवाना है। जो चीजें जरूरी हैं उनको बार-बार रिमाइंड कराना बहुत जरूरी है। पिछले दिनों लाइफ ट्री में एक ट्रेनिंग थी और मैं वो ट्रेनिंग दे रहा था और एक बात जो मैंने कहीं एक किताब से सीखी, वो किताब मैंने मेरे जीवन में लागू की और मैंने हमारे पूरे स्टाफ को वो चीज़ सिखाई। और वो ये था कि व्हाट्सएप के अंदर एक फीचर है कि आप, मेरे को तो नहीं मालूम था, शायद आप में से कईयों को पहले से मालूम हो, लेकिन किसी भी ग्रुप को आप पिन कर सकते हैं। कितने लोगों ने पिन कभी किया है? कोई भी ग्रुप को आपने टॉप पे पिन कर लिया? ये देखो, सबको पता है पर मेरे को नहीं मालूम था। तो मैंने इसको सीखा कि आप किसी ग्रुप को टॉप पे पिन कर सकते हैं, पर मैंने ये सीखा कि आप अपने जो ज़रूरी बातें हैं या जो आपको आइडियाज़ आते हैं या जो आपके ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं, उनका एक एक ग्रुप बना लो किसी के साथ, फिर उसको ग्रुप से निकाल दो। समझ गए मैं क्या बोल रहा हूँ? एक व्यक्ति लो, मोस्टली मेरे लिए कौन होगी, मेरी पत्नी या मैं किसी को, तो आप किसी को भी लीजिए, उसके साथ आप एक ग्रुप बना लीजिए व्हाट्सएप के ऊपर। बाद में ग्रुप बनाने के बाद उसको उस ग्रुप से क्या कर दो, आउट कर दो। ग्रुप में कौन बचा?
अकेले आप। उसके बाद तीन अलग अलग ग्रुप बना लो। एक का नाम लिख दो आइडियाज, कुछ भी जो आपके मन में आइडिया आता है जो आप कभी करना चाहते हो, अभी तो नहीं कर सकते, उस उसमें लिखते जाओ और अपने आप को लिख करके सेंड करते जाओ। दूसरा टास्क, जो काम आपको करने हैं, जो जरूरी काम है उसको लिख लो और उस उसके अंदर अपने आप अपने आप के साथ चैट करते जाओ। और आपके जो सारे टास्क हैं वो आप जब भी अपना फ़ोन खोलोगे, व्हाट्सएप खोलोगे, आपको सबसे पहले क्या दिखेगा? आपके आइडियाज़ दिखेंगे, आपके टास्क दिखेंगे। और तीसरा है आप डेटा या डॉक, डॉक्यूमेंट्स या इंफॉर्मेशन, पासवर्ड या ये वो या अपने आधार कार्ड, वो कुछ भी आप उसके अंदर डाल के आप सेंड करके छोड़ दो, आपको जब भी चाहिए आसानी से वहां से मिल जाएगा। ये बेसिक चीजें हैं। अगर हमें उसमें सफलता प्राप्त करनी है तो आप जानते हो कि आपको बुआ का जन्मदिन है और आपको फोन करना है, बट हम क्यों भूल जाते हैं? क्योंकि हम बड़े व्यस्त हैं। जो ये बहुत बेसिक सी बातें हैं जो हमें कुछ काम करने होते हैं हम भूल जाते हैं क्योंकि हम बहुत व्यस्त हैं अपने जीवन में। और हमें अपने आप को रिमाइंड, अगर हम जी, जीवन में कामयाब होना चाहते हैं तो हमारे पास एक, एक, एक रिमाइंडर सिस्टम होना चाहिए। कुछ लोग अपने आप को ईमेल भेजते हैं, कुछ लोग किताब में लिखते हैं, कुछ लोग अलग-अलग तरीकों से बेसिक बातों को जो वो करना चाहते हैं उन्हें भूलना नहीं चाहते और अलग-अलग तरीकों का इस्तेमाल करते हैं। जब दुनियावी तरक्की पाने के लिए जब हम इतना कुछ करते हैं, जब दुनियावी तरक्की और अपने रोज-रोज के जीवन में आगे बढ़ने के लिए जब हमारे पास रिमाइंडर सिस्टम है, हमारे पास अपने आप को जीवन में आगे बढ़ने के लिए एक तरीका बनाया हुआ है, मेरे प्रियो, परमेश्वर के बारे में भी जो कुछ हम जानते हैं कि हमें करना है, हमें, हमें प्रार्थना करनी है, या जो भी बातें हैं, विश्वास की बातें हैं, उन्हें अपने आप को हमें हर रोज क्या करना है, याद दिलवाना है। आप किसी भी चर्च में जाओगे तो पास्टर कहां, अगर वो बाइबल का प्रचार करने वाला पास्टर तो कहां से प्रचार करेगा? बाइबल से ही। और आपको यही सुनने को मिलेगा जो कुछ आप Yeshu Naam Satsang में सुनते हैं। वचन कुछ अलग नहीं है हर जगह पे, एक ही वचन है, एक ही आत्मा है, हम एक बड़ी कलीसिया के भाग हैं। पर हमारी समस्या यह है हम भूल जाते हैं, we forget, हम भूल जाते हैं। और इसलिए हमें मूलभूत बातें, बेसिक बातें जो हैं वो हमें बार-बार अपने आप को हमें याद दिलवाना है। और पता है क्या हो जाएगा अगर हम याद नहीं करेंगे, अगर हम प्रभु में लगातार बने ना रहेंगे, हम एक दिन पीठ दिखा के चले जाएंगे, जैसे बहुत से लोग जा चुके हैं। इसीलिए देखिए पौलुस के शब्दों को ध्यान से नोट कीजिए। अभी हम पहले पद पर ही हैं और क्या बोलता है, पढ़ो पहले पद का, जहां आपने पढ़ा वहां से आगे पढ़ो। मैं तुम्हें बारंबार लिखने में मुझे कोई कष्ट नहीं है।
क्योंकि इसमें तुम्हारी बारंबार लिखने में मुझे, मुझे तुझे तो कुछ कष्ट नहीं होता, क्योंकि इसमें तुम्हारी सुरक्षा है।
हाँ, आ बार बार अपने आप को मूलभूत बातें अगर हम याद करवाएंगे, अगर हम बार बार अपने आप को चर्च में लेकर के आएंगे, लगातार यदि हम होम ग्रुप, बाइबल स्टडी, बुधवार की प्रार्थना करेंगे, यदि हम अपने अपने घर में व्यक्तिगत प्रार्थना करेंगे, यदि हम लगातार बाइबल पढ़ेंगे, यदि हम अच्छे अच्छे दोस्तों से घिरे रहेंगे, यदि हम प्रभु का भय मानने वाले लोगों की संगति में रहेंगे, तो वो हमारे लिए क्या है? हमारे लिए क्या है वो?
क्योंकि इसमें तुम्हारी सुरक्षा है।
इसमें क्या है? हमारी सुरक्षा है। और इसलिए हम आगे यही सीखते हैं, इन्हें याद करने में हम शैतान के झूठ से बच सकते हैं। और मेरा सवाल आपसे यही है, what is your security system? अपनी आत्मा को बचाए रखने के लिए आपने क्या उपाय लगा रखे हैं? आपने कौन से साधन लगाए हुए हैं अपनी आत्मा को प्रभु में जोशीले और जीवित और कारगर बने रहने के लिए, विश्वास में मजबूत बने रहने के लिए, विश्वास में उन्नति करने के लिए आपने क्या-क्या सिस्टम अपनाया है अपनी आत्मा के लिए? हमें अपने घरों की रक्षा की बहुत चिंता होती है। बहुत बार मैं सुबह घर में, घर से साढ़े सात आठ बजे निकल जाता हूं और रात को ग्यारह बजे अपने घर में वापस आता हूं। अधिकतर दिन ऐसे निकलते हैं जब मैं रात में आता हूं बड़ा थक जाता हूं और मैं लेट जाता हूं। और फिर सपना मुझे बोलती है सोने के पहले, जॉय प्लीज एक बार दरवाजा चेक कर लो, जो गेट है वो ठीक से बंद है कि नहीं है। हम अपने घरों की रक्षा की कितनी चिंता करते हैं। हम अपने, अपने जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, सोना है, पैसा है, डॉक्यूमेंट्स हैं। पिछले दिनों मैंने अपने एक स्टाफ को बोला कि आप गोदरेज का एक ऐसा छोटा वाला सेफ देखो जिसमें आग लग जाए तो भी उसके अंदर जो कागज रखा है उसको आग नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसे कागज हैं मेरे पास सेवकाई को लेकर जो मुझे सुरक्षित रखने हैं। उन कागजों को मैं खो नहीं सकता और उन, उन कागजों को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। जब दिल्ली में, कितने लोगों को याद, याद है कि दिल्ली में अभी एक महीना पहले एक बिल्डिंग में आग लगी थी? किसी को नहीं मालूम? उत्तम नगर के आसपास थी वो बिल्डिंग। मैं घबरा गया कि हमारी बिल्डिंग में बहुत कुछ रखा होता है जिनका हमें ध्यान रखना है, और मैंने उनको बोला कि कागज सुरक्षित रखने के लिए कुछ तरीका निकालो। उसने तरीका निकाला, एक लाख रुपए का डब्बा। मैंने बोला रहने दो, कुछ सस्ता वाला देखेंगे। लेकिन मैं क्या बोला, अपने कागजों को सुरक्षित रखना जानते हैं, अपने पैसों को तो बहुत ही ज्यादा सुरक्षित रखना जानते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स को बहुत सुरक्षित रखना जानते हैं, अपने सोना चांदी को बहुत अच्छे से रखना जानते हैं। अपनी आत्मा की रक्षा के लिए क्या है तुम्हारे पास? अपने आप को बार बार मूलभूत बातें, विश्वास की बातें रेगुलरली रिमाइंड करवाना है, क्योंकि इसमें तुम्हारी क्या है? सुरक्षा है। आपको ना बहुत बड़ी कन्वेंशन में नहीं जाना। वो केरला से पास्टर आए हैं, कश्मीर से पास्टर आए हैं, अमेरिका से पास्टर आए हैं, जाना ही है भाई, वचन तो सुनने जाना ही है, कुछ खास मिलेगा, कुछ अलग होगा। वो पास्टर भी यही बोलता है, यीशु से प्रेम करो। You need the basic, जिन बातों को हम अच्छे से जानते हैं, बहुत बार सुन चुके हैं, दस सालों से सुन रहे हैं, वही बातें बार बार हमें हर रोज, क्योंकि हमें हर रोज सुसमाचार चाहिए, चाहिए, हमें हर रोज परमेश्वर चाहिए, हमें हर रोज प्रभु चाहिए। जो मूलभूत बातें हम पहले से जानते हैं उन्हें बार बार अपने आप को हमें याद दिलवाना है, और उन्हें याद करने से हम बचे रहेंगे, शैतान के झूठ से बचे रहेंगे। यहां पे हम देखते हैं कि वहां पे झूठे प्रचारक थे जो ये सिखाते थे कि उन्हें धार्मिक काम करने हैं, यहूदी धर्म के सारे नियम फॉलो करने हैं, तब जाके यीशु मसीह पे विश्वास करोगे तो तुम्हारा उद्धार होगा। यीशु मसीह पे खाली विश्वास करने से कुछ नहीं होता, वो ऐसा बोल रहे थे। वो कह रहे थे कि तुम्हें अपने रीति रिवाज पूरे करने पड़ेंगे, यहूदियों के रीति रिवाज पूरा करने से ही तुम्हारा उद्धार होगा। और ये झूठी शिक्षा है, क्योंकि मेरे प्रियो यहां पे अगली बात यही है कि हम मसीह के द्वारा, मसीह में और मसीह के लिए बचाए गए हैं। हमारे आत्मिक, हमारे धार्मिक और भले कार्यों के द्वारा नहीं बचाए गए हैं। हमें लगता है कि हम बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल हैं, हम कभी फिल्में नहीं देखते। कुछ लोग इस प्रकार का जीवन जीते हैं, वो एक स्पिरिचुअल मास्टर बनना चाहते हैं। समझते मैं क्या बोलता हूं? अपने आप को आत्मिक दिखाएंगे। हम तो, हम नहीं फिल्म देखते, हम तो सफेद ही कपड़े पहनते हैं, हम इस प्रकार, हम ज्यादा हंसते नहीं हैं, हम चुप रहते हैं, हम ज्यादा बात नहीं करते हैं। हम, हम तो चालीस दिन की उपवास की प्रार्थना करते हैं, साल में तीन बार करते हैं हम। और इस प्रकार एक आत्मिक घमंड में हम जीने लगते हैं और ऐसा लगता है, ऐसा सोचते हैं क्योंकि हमने ये आत्मिक काम कर लिए इसलिए प्रभु हमसे प्रेम करता है। वचन में लिखा है कि जब हम अपने पापों में मरे हुए थे तब मसीह पापियों के लिए मर गया। We were still sinners, हम पापी ही थे जब मसीह पापियों के लिए मर गया। उसने आपसे प्रेम किया इसलिए नहीं कि आपने आत्मिक और भले कार्य किए, उसने आपसे इसलिए प्रेम किया क्योंकि वो आपसे प्रेम करता है। He loves you because he loves you. He doesn't love you because you are lovable. आप उसके प्यार के काबिल हो।
इसलिए वो आपसे प्रेम नहीं करता, वो आपसे इसलिए प्रेम करता है क्योंकि वो आपसे प्रेम करता है, और इसीलिए उसके प्रेम के बदले में हम उससे प्रेम करते हैं। और हम अपने आप को बार-बार इन बेसिक बातों को हम याद दिलाते हैं और अपने आप को घेर लेते हैं मेरे प्रियो, अपने आप को घेर लेते हैं परमेश्वर की संगति से और अपने आप को पवित्र आत्मा की अधीनता में ले आते हैं और हम संसार से कटने वाला जीवन जीना शुरू करते हैं क्योंकि हमें प्रभु में आगे बढ़ना है। Hallelujah, hallelujah. वहां पर वो धार्मिक, अ, बहुत सारी धार्मिक, अ, कामों को करने की बात हो रही थी। वो झूठी शिक्षा उस जमाने में चल रही थी, किसी हद तक आज भी चलती है, लेकिन आज एक अलग प्रकार की झूठी शिक्षा, चाहे जो भी झूठ हो, जिस युग में जो झूठ होगा उस झूठ से कौन बचाएगा? प्रभु यीशु मसीह। इसलिए यदि आपको झूठ से बचना है तो आपको कहां मजबूत होना होगा? कलीसिया में और प्रभु में मजबूत होना होगा। इस बात का घमंड मत करो कि हम तो चर्च में सबसे पुराने हैं, हम तो one of the first families हैं। अगर हम इस बात का घमंड करेंगे तो फिर सबसे घमंडी तो मैं हुआ, मैं और भाई स्वप्निल भी तब तो नहीं थे। जब चर्च शुरू हुआ था ना जी, मैं था सबसे पहले, तो मैं ही हूं सब कुछ। इस बात पे घमंड मत करो कि तुम प्रभु में कितने पुराने हो, इस बात पे घमंड करो कि तुम प्रभु में कितने मजबूत हो। योर नंबर ऑफ इयर्स, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कल मैं एक आंटी से मिला, बता रही थी मुझे कल रात को हमारे चर्च में, बोली दूर दूर से नौजवान आ रहे हैं, नए नए हैं वो लोग विश्वास में, लेकिन ट्रेनिंग पा के आगे आगे जाके प्रभु की सेवा कर रहे हैं और पुराने लोग वहीं बैठे हैं। आप कितने सालों से प्रभु में हो, उससे आपको कहीं ना कहीं गौरव गरिमा फील होती होगी। प्रभु नहीं इंप्रेस होता, वो आपकी गहराई को देखता है, वो आपके जड़ों को देखता है, वो आपके फलों को देखता है। मेरे दादा ये थे, मैं तो एक पास्टर का बेटा हूं, मैं तो पास्टर के बड़ा क्लोज हूं, वो तो मेरे दोस्त, हम, हम तो उनके घर पे हमारा तो आना जाना लगा रहता है। इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप प्रभु में कितने मजबूत हैं मेरे प्रियो, आपको अपने आप को कवर करना होगा, सराउंड करना होगा परमेश्वर का भय मानने वाले लोगों के साथ। और अगर आप अपने आप को कवर नहीं करोगे, प्लानिंग करके, योजना बना के, स्ट्रैटेजी के तहत अगर आप अपने आप को परमेश्वर का भय मानने वाले लोगों से कवर नहीं करोगे तो कभी भी परमेश्वर में वो जड़ नहीं पकड़ सकते और फलों को भी नहीं ला सकते। ये एक जीवन का चुनाव है कि आप संसार में रहते हो बट संसार के नहीं हो, इसलिए आपको संसार से प्रेम नहीं है, आपको प्रभु से प्रेम है। और प्रभु से प्रेम में बढ़ने के लिए प्रभु से प्रेम करने वाले दोस्त हमारी जिंदगी में होने बहुत जरूरी हैं।
You will become what your friends are. आप वो बन जाओगे जो आपके दोस्त हैं। और इसलिए अच्छे दोस्तों को चुनना, अच्छी संगति को चुनना, अच्छे पड़ोसियों को चुनना, ये आपके लिए बहुत बड़ा चुनाव होगा जो आपकी जिंदगी को बदल सकता है। इसलिए हम मसीह के द्वारा बचाए गए हैं, मसीह में बचाए गए हैं और मसीह की सेवा करने के लिए मेरे प्रियो हम बचाए गए हैं। और हम आगे बढ़ेंगे। इसलिए यीशु मसीह को बेहतर जानना, ज्यादा जानना और गहराई से जानना, ये हमारे जीवन का एकमात्र हमारा उद्देश्य है। और यदि आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो एक बार जोर से आमीन बोल दीजिए। पता है पौलुस क्या कहता है? आप मेरे साथ ही हैं? सुनिए पौलुस क्या कहता है। पौलुस कहता है, अगर तुम्हें लगता है कि मैं आत्मिक कार्यों के द्वारा बहुत कुछ हमारा उद्धार होता है तो सुनो, वो कहता है मैं तो सबसे ज्यादा घमंड कर सकता हूं। वो कहता है मेरा खतना आठवें दिन हुआ, मैं इज़राइल का रहने वाला हूं, मैं तो बिन्यामीन की, अ, गोत्र का हूं, मैं तो एक बहुत माना हुआ इब्रानी आदमी हूं। अगर हम वचन की बात करें तो मैं तो वचन का शिक्षक था। अगर हम उत्साह और जोश की बात करें तो मैं तो कलीसिया को मारने वाला था। और अगर मैं धार्मिकता की बात करूं तो वचन के अनुसार मुझ में कोई भी गलती पाई ना जाती थी। सारे धार्मिक कामों को पूरा करने के बावजूद क्या वो मसीह के करीब था? नहीं था। इसलिए वो ये कहता है कि जो कुछ मेरे लिए फायदे की बात थी, अब मैं उसे मसीह को जानने के लिए उसे कूड़ा करकट समझता हूं। आगे बेटा आप पढ़ो, फिर मैं समाप्त करूंगा। सात पढ़ो, सात से लेके ग्यारह तक।
परंतु जो बातें मेरे लाभ की थीं उन्हीं को मैंने मसीह के कारण हानि समझ लिया है। इससे भी बढ़कर मैं अपने प्रभु यीशु मसीह के ज्ञान की श्रेष्ठता के कारण सब बातों को तुच्छ समझता हूँ, जिसके कारण मैंने सब वस्तुओं की हानि उठाई है और उन्हें कूड़ा समझता हूँ, जिससे मैं मसीह को प्राप्त करूँ और मैं मसीह में पाया जाऊँ। यह अपनी उस धार्मिकता से नहीं जो व्यवस्था से उत्पन्न होती है, परंतु उस धार्मिकता से जो मसीह पर विश्वास करने से मिलती है, अर्थात उस धार्मिकता से जो केवल विश्वास के आधार पर परमेश्वर से प्राप्त होती है, जिससे कि मैं उसको और उसके जी उठने के सामर्थ्य को तथा उसके साथ दुखों में सहभागी होने के गर्व को जानूं कि उसकी मृत्यु की समानता को प्राप्त करूं, कि मैं कि मैं भी मृतकों मृतकों के पुनरुत्थान को प्राप्त करूँ।
हालेलुया। वो बेसिकली क्या बोल रहा है, आपने काफी लंबा था, ध्यान से सुनिए। वो क्या बोल रहा है, वो ये कहता है कि मैं किस बैकग्राउंड से आता हूं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो ये कहता है कि मैं बस मैं मसीह को जानना चाहता हूं। और वो इसके अंदर तीन बार कहता है, दो बार कहता है मैं यीशु को जानना चाहता हूं, एक बार कहता है मैं मसीह को जानना चाहता हूं, यीशु मसीह। मतलब वो तीन बार कह रहा है मुझे मसीह को गहराई से जानना है, बेहतर जानना है, ज्यादा जानना है। बाय the way, क्या ये एक नया विश्वासी कह रहा है? कौन कह रहा है ये? पौलुस। पौलुस कौन है? प्रेरित है, बहुत बड़ा अगुवा है, बहुत बड़ा लीडर है, बट वो क्या बोलता है? इतना बड़ा अगुवा होके भी वो क्या प्रार्थना कर रहा है? मैं मसीह को जानना चाहता हूं, मैं मसीह के करीब आना चाहता हूं, मैं यीशु मसीह की समानता में होना चाहता हूं, मैं उसके दुखों को, उसके दुखों का सहभागी बनना चाहता हूं, क्योंकि मैं अंत में खुद यीशु की तरह मुर्दों में से जीवित होना चाहता हूं। मैं उद्धार चाहता हूं। हालेलुया। मैं अपने आत्मिक दौड़ को पूरा करना चाहता हूं, मैं मसीह के दर्शन करना चाहता हूं, मैं उस मंजिल तक पहुंचना चाहता हूं जिस मंजिल के लिए प्रभु ने मुझे चुन लिया था। मैं एक सफर में हूं और मैं अपने सफर को पूरा करूंगा। मैं इस बात पर घमंड नहीं करता कि मेरी क्या उपलब्धियां रही हैं, मेरे लिए मसीह को जानना सब कुछ है। और यहीं से Yeshu Naam Satsang मैं आपको सिखा रहा हूं कि यीशु मसीह को जानना, बेहतर गहराई से और ज्यादा उसको जानना हमारे जीवन का एकमात्र उद्देश्य है। और ना ये उद्देश्य पौलुस अपनी जिंदगी में जब लिख रहा है उसका पूरा हुआ है, सुन लो आपका भी पूरा नहीं हुआ है और ना मेरा पूरा हुआ है। हम इस उद्देश्य में लगे हुए हैं कि हमें मसीह को जानना है। क्या कहता है बारह में? ऐसा नहीं कि मैंने इस उद्देश्य को प्राप्त कर लिया है, ऐसा नहीं कि मैं अपने लक्ष्य की ओर पहुंच चुका हूं, पर वो ये कहता है कि मैं उस चीज को थामे रहूंगा जिस चीज के लिए प्रभु यीशु मसीह ने मुझे थाम लिया था, पकड़ लिया था। वो फिर कहता तेरह में, भाइयों बहनों, मैं ये नहीं कहता कि मैंने वो सब कुछ हासिल कर लिया है, बट एक काम मैं करता हूं, जो कुछ बीत गया उसे भूलकर आगे की ओर अग-, अग्रसर होता जाता हूं और अपने लक्ष्य की ओर दौड़ता च-, चला जाता हूं जिस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए मसीह यीशु ने मुझे चुना था। हालेलुया। मेरे प्रियो, आपको परमेश्वर ने चुना है, आपको यीशु मसीह ने चुना है कि आप उसको जान लें और आप उसके समान बन जाएं। और ये आपके लिए वर्क इन प्रोग्रेस है। इसलिए मेरे प्रियो, आपको यदि आप परिपक्व हो, यदि आप मैच्योर हो, देखिए उसमें क्या लिखे पंद्रह में, all of us then who are mature, हम में से वो लोग जो मैच्योर हैं, जो बुद्धिमान हैं, जो, जो परिपक्व हैं, जो पक्के हैं, उनके अंदर ऐसी सोच होनी चाहिए जीवन को लेकर, विश्वास को लेकर। और इसलिए यदि आप परिपक्व हैं, मैच्योर हैं, तो मेरे साथ पढ़ें क्या लिखा है। जो मैच्योर हैं वो क्या करते हैं, पढ़िए। वो मसीह को जानने के उद्देश्य की ओर मेहनत से बढ़ते और दौड़ते चले जाते हैं। आप कहाँ हो? यहीं पर बोलकर मैं आपको छोड़ देता हूँ आज। मसीह आपको प्रेम करता है, मसीह ने आपके लिए अपना जान दिया है, मसीह आपके अंदर अपने आत्मा के रूप में मसीह आपके अंदर बसता है और मसीह ने आपको उद्देश्य दिया है, आप उसको और करीबी से जान लें। हम समाप्त करेंगे आज हमने जो कुछ सीखा और फिर हम, आ, हम आगे बढ़ेंगे। हालेलुया। दुखों के समय प्रभु में आनंदित रहना हमारा आदेश है। इस आदेश को पूरा करने का साहस तभी आएगा जब मसीह हमारा सब कुछ है, हमारी प्राथमिकता है, हमारा पहला प्यार है और हमारी सबसे बड़ी इच्छा है। आप लोग उत्तर दो, क्या ये आपके लिए ट्रू है या फॉल्स है? ये स्टेटमेंट, क्या मसीह आपके लिए सब कुछ है? क्या मसीह आपके लिए प्रायोरिटी है? क्या मसीह आपका पहला प्यार है आज भी? और क्या मसीह आपकी सबसे बड़ी इच्छा है? हमने आगे क्या सीखा? जो मूलभूत बातें हम पहले से जानते हैं, हमें बार-बार उन्हें अपने आप को याद दिलवाना है। अगर दिलवाएँगे तो क्या हो जाएगा? उन्हें याद करने से हम शैतान के झूठ से बच सकते हैं, विश्वास से भटकने से हम बच सकते हैं। आगे, हम मसीह के द्वारा, मसीह में और मसीह के लिए बचाए गए हैं, हमारी धार्मिक और भले कार्यों से नहीं। आगे, मसीह को ज़्यादा बेहतर और गहराई से जानना हमारे जीवन का एकमात्र उद्देश्य है। और अंत में, हाँ जी, जो परिपक्व हैं, मैच्योर हैं, वो जोर से जोर से मसीह को जानने के उद्देश्य की ओर मेहनत से बढ़ते और दौड़ते जाते हैं। मेरे प्रियो, क्या आप मसीह को जानने के लिए मसीह की ओर बढ़ रहे हो, मसीह की ओर दौड़ रहे हो? पवित्र आत्मा इसमें आपकी मदद करे। आमीन।